Hello friends, मैं पंकज वैष्णव एक बार फिर से आप सभी का Crazy GkTrick के daily current affair में स्वागत करता हूं। आज के सेशन में हम चार मार्च के सभी current affairs को डिटेल में समझेंगे। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, इंटरेस्टिंग है, लाइक और शेयर कर दीजिएगा। ओके, देखिए फ्रेंड्स, काफी स्टूडेंट के मैंने कमेंट देखे कमेंट बॉक्स में, उनका कहना था कि सर हमको स्क्रीनशॉट लेना होता है, तो उनकी इन्फॉर्मेशन के लिए मैं आपको बता दूं कि आपको इवनिंग में छह बजे तक Crazy GkTrick के टेलीग्राम चैनल पर डेली करंट अफेयर की पीडीएफ अवेलेबल हो जाती है फ्री ऑफ कॉस्ट। आप वहां से उसे डाउनलोड कर लीजिए और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन जो मैं बताता हूं उसको कहीं पर नोट डाउन कर लीजिए। ओके, आइए शुरू करते हैं चार मार्च के करंट अफेयर। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, प्रो कबड्डी लीग का दसवां सीजन किस टीम ने अपने नाम किया? तो प्रो कबड्डी लीग, जैसे आईपीएल का आयोजन किया जाता है वैसे ही भारत में प्रो कबड्डी लीग का भी आयोजन किया जाता है। कबड्डी की प्रतियोगिताएं शुरुआत की गई थी दो हज़ार तेरह और दो हज़ार तेरह में जो पहला सेशन था, पहला जो सीजन था, वो जीता था जयपुर पिंक पैंथर। अभिषेक बच्चन की टीम है ये जयपुर पिंक पैंथर। इसने दो हज़ार तेरह में प्रो कबड्डी लीग का पहला सीजन अपने नाम किया था। ओके, अब दसवां सीजन खेला गया दो हज़ार चौबीस में, जो जीता है पुनेरी पलटन की टीम। पुनेरी पलटन की टीम ने फाइनल में हराया हरियाणा स्टीलर्स को और हरियाणा स्टीलर्स को हराकर पुनेरी पलटन की टीम प्रो कबड्डी लीग का खिताब जीती है दो हज़ार चौबीस में। यह दसवां सीजन है, याद रखिएगा। आपके दिमाग में एक क्वेश्चन और आना चाहिए कि प्रो कबड्डी लीग अभी तक सबसे ज्यादा बार किस टीम ने जीता? तो यह पटना पायरेट्स की टीम है। ओके, तीन बार इसने प्रो कबड्डी लीग का खिताब अपने नाम किया। यहां पर हम पुनेरी पलटन की टीम को देख सकते हैं। पूरी इंफॉर्मेशन जानेंगे। ये जो कबड्डी लीग है, जो टेंथ सीजन है, दो दिसंबर को शुरू हुआ था लास्ट ईयर और एक मार्च को ये खत्म हुआ। बारह टीमों ने पार्टिसिपेट किया। विनर रही पुनेरी पलटन और रनर अप हरियाणा स्टीलर्स की टीम। अब यहां पर इस टूर्नामेंट में मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का जो खिताब है वो पुनेरी पलटन के ही असलम मुस्तफा को दिया गया। इसके अलावा rider of the season Ashu Malik को दिया गया, दबंग दिल्ली के कबड्डी प्लेयर है। Young player of the season का अवार्ड दिया गया योगेश को, ये भी दबंग दिल्ली से आते हैं। ओके, क्वेश्चन हमारा टेंथ प्रो कबड्डी लीग दो हज़ार चौबीस में किसने जीता, ये है तो पुनेरी पलटन ने जीता। रनर अप कौन रहा? तो हरियाणा स्टीलर्स की टीम। अगला क्वेश्चन देखिए, तीन मार्च को वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। विश्व वन्य जीव दिवस दो हज़ार चौबीस की थीम क्या है? थीम पूछी गई है। पहला क्वेश्चन तो आपको यहां पर यह नोट करना चाहिए कि विश्व वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है, क्योंकि पहला क्वेश्चन यहीं से आने वाला है। यह सेलिब्रेट किया जाता है तीन मार्च को। Okay, connecting people and planet, exploring digital innovation in wild life conservation, ये थीम है दो हज़ार चौबीस में विश्व वन्यजीव दिवस की। तो आंसर ले लेते हैं, आंसर हो जाएगा आंसर।
थोड़ी बड़ी थीम है लेकिन हमें याद करना चाहिए क्योंकि डे इंपॉर्टेंट है। तो डे कब मनाया जाता है ये भी नोट कीजिएगा। World wild life world wild life day के रूप में तीन मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। ओके, दो हज़ार चौबीस की थीम पता चल गई। अब आपको पता है करंट अफेयर एक या डेढ़ साल का पूछा जाता है, तो दो हज़ार तेईस की भी हम थीम देख लेते हैं, है ना। डेट फिक्स है, तीन मार्च को हर साल ये डे मनाया जाता है। Partnership for wild life conservation, ये दो हज़ार तेईस की थीम है, है ना। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने सबसे पहली बार देखिए बीस दिसंबर दो हज़ार तेरह को जब इसकी अड़सठवें अधिवेशन का आयोजन किया गया था, तब इसने घोषणा की थी कि अगले साल से दो हज़ार चौदह में हम इस डे को सेलिब्रेट करेंगे तीन मार्च को। तो तीन मार्च दो हज़ार चौदह को पहली बार सेलिब्रेट किया गया क्या? विश्व वन्यजीव दिवस। दो हज़ार तेईस की थीम हो जाती है partnership for wild life conservation. और दो हज़ार चौबीस की थीम की बात करें तो connecting people and planet, exploring digital innovation in wild life conservation, ये दो हज़ार चौबीस की थीम है। ओके, सबसे पहला क्वेश्चन आपके लिए जो इंपॉर्टेंट है कि वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो ये तीन मार्च को हर साल सेलिब्रेट किया जाता है। आगे आइए, मार्च मंथ में जो अदर डे सेलिब्रेट किए जाते हैं उनकी बात करें तो जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे मतलब शून्य भेदभाव दिवस, ये मनाया जाता है एक मार्च को। इसके अलावा वर्ल्ड सिविल डिफेंस डे भी एक मार्च को ही सेलिब्रेट किया जाता है। आठ मार्च को इंटरनेशनल वीमेंस डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। पंद्रह मार्च को वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे के रूप में, बीस मार्च को वर्ल्ड स्पैरो डे और बाईस मार्च को वर्ल्ड वाटर डे के रूप में मनाया जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट याद रहेगा। आगे आ जाइए, भारत और किस देश की नौसेना के मध्य समुद्री अभ्यास समुद्र लक्ष्मण दो हज़ार चौबीस का आयोजन किया गया? देखिए ये एक नेवी एक्सरसाइज है फ्रेंड्स, नेवी मिलिट्री एक्सरसाइज आप बोल रहे हैं। समुद्र लक्ष्मण दो हज़ार चौबीस इसका आयोजन किया गया है भारत और मलेशिया की नेवी के मध्य। सबसे पहली बार दो हज़ार उन्नीस में इसकी शुरुआत की गई थी समुद्र लक्ष्मण, और दो हज़ार चौबीस में इसका थर्ड एडिशन आयोजित किया गया। आयोजन कहाँ हुआ है? तो आयोजन हुआ है विशाखापट्टनम, आंध्र प्रदेश में। ओके, तो भारत और मलेशिया के मध्य में आयोजित की जाती है समुद्री अभ्यास समुद्र लक्ष्मण के नाम से। इस बार दो हज़ार चौबीस में इसका थर्ड एडिशन आयोजित किया गया भारत के आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में। यहां पर आप इमेज देख सकते हैं, समुद्र लक्ष्मण दो हज़ार चौबीस। ओके, देखिए इसके अलावा आपको एक और सैन्य अभ्यास को याद रखना चाहिए जो कि भारत और मलेशिया के ही मध्य में आयोजित किया जाता है। यह है हरिमऊ हरिमऊ शक्ति। थोड़ा नाम अजीब है, हरिमऊ शक्ति, ठीक है। दो हज़ार तेईस में लास्ट ईयर इसका आयोजन हुआ था मेघालय के उमरोई में।
तो दो चीज पता चली, हरिमऊ शक्ति ये भी भारत और मलेशिया के मध्य में आयोजित होता है, और समुद्र लक्ष्मण जो नेवी एक्सरसाइज है इसका आयोजन भी भारत और मलेशिया के मध्य में किया जाता है। देश का पहला सेमीकंडक्टर फैब किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? देश का पहला सेमीकंडक्टर फैब भारत के गुजरात राज्य में स्थापित किया जाएगा। ओके, हाल ही में देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक लाख छब्बीस हजार करोड़ रुपए के तीन सेमीकंडक्टर प्रोजेक्ट को मंजूरी दी। ओके, इनमें से देश का पहला सेमीकंडक्टर फैब गुजरात के धोलेरा में स्थापित किया जाने वाला। इसके अलावा दो यूनिट स्थापित की जाएगी सेमीकंडक्टर की, एक असम के मोरीगांव में, पूर्वोत्तर की पहली सेमीकंडक्टर यूनिट है ये, और इसके अलावा गुजरात के साणंद में एक और सेमीकंडक्टर यूनिट स्थापित की जाएगी। ये तीन प्रोजेक्ट हो। क्वेश्चन हमारा था सेमीकंडक्टर फैब की स्थापना कहां की जाएगी, तो ये गुजरात में स्थापित की जाने वाली। ओके, I hope समझ में आ गया होगा, तीनों चीजें समझ में आ गई। आगे चलते हैं, सेमीकंडक्टर फैब को समझते हैं कि सेमीकंडक्टर फैब क्या है। तो देखिए ये मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है जो कि सेमीकंडक्टर बनाने का काम करता है, ठीक है ना। इस प्लांट की जो स्थापना है वो टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स प्राइवेट लिमिटेड और power chip semiconductor manufacturing corp जो कि ताइवान की कंपनी है, इनके मध्य साझेदारी से की जा रही। अनुमानित लागत इक्यानवे हजार करोड़ रुपए है। यह भारत की पहली सेमीकंडक्टर फैब होगी जो कि गुजरात राज्य में स्थापित की जाएगी। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको यहां पर पता होना चाहिए कि दो हज़ार बाईस में भारत का गुजरात राज्य ही वो राज्य था जिसने सेमीकंडक्टर नीति को लागू किया था। सेमीकंडक्टर नीति लागू करने वाला गुजरात भारत का पहला राज्य बना था दो हज़ार बाईस। क्वेश्चन हमारा सेमीकंडक्टर फैब से है, तो कहां स्थापित किया जा रहा है? भारत के गुजरात राज्य। ठीक है, आगे आइए। हाल ही में किस राज्य के पूर्व राज्यपाल अजीज अजीज कुरैशी का निधन हो गया? तो अजीज कुरैशी जो कि कांग्रेस के पूर्व नेता भी थे फ्रेंड्स, हाल ही में बयासी वर्ष की आयु में लंबी बीमारी के बाद इनका निधन हो गया। ये राज्यपाल रहे हैं उत्तराखंड राज्य के। वैसे इन्होंने दो और राज्यों के राज्यपाल के रूप में कार्य किया है, लेकिन वो बहुत कम उनका कार्यकाल था। एक राज्य है उसमें से यू पी और एक है मिजोरम, लेकिन अधिक समय तक राज्यपाल रहे हैं उत्तराखंड राज्य के, लेकिन बिलोंग करते थे मध्य प्रदेश राज्य से। कौन है? अजीज कुरैशी। ओके, डिटेल जानते हैं। तो उत्तराखंड के पूर्व राज्यपाल और कांग्रेस के नेता अजीज कुरैशी का हाल ही में बयासी वर्ष की आयु में मध्य प्रदेश के भोपाल में निधन हो गया। रहने वाले भोपाल के थे, जन्म भी भोपाल में हुआ और निधन भी मध्य प्रदेश के भोपाल में हुआ। लेकिन उत्तराखंड के राज्यपाल के रूप में इन्होंने काम किया है दो हज़ार बारह से पंद्रह तक। उसके बीच में कार्यवाहक राज्यपाल का पद भी संभाला दो हज़ार चौदह में यू पी में, और कुछ समय तक एक दो महीने तक मिजोरम के भी राज्यपाल के रूप में काम कर चुके हैं ये दो हज़ार पंद्रह।
पहली बार नाइनटीन सेवेंटी टू में मध्य प्रदेश के सीहोर से एम एल ए का चुनाव लड़ा था और जीता था इन्होंने, और नाइनटीन एटी फोर में ये लोकसभा सदस्य भी बने थे। राज्यपाल क्वेश्चन नॉर्मली आ सकता है, तो हमको इसको याद रखना पड़ेगा। अजीज कुरैशी किस राज्य के राज्यपाल के पद पर रहे हैं? तो तीन राज्यों में से किसी का भी नाम आ सकता है। लंबा कार्यकाल उत्तराखंड राज्य का है, सेकंड उत्तर प्रदेश और थर्ड है Mizoram. Okay, book Swallowing the Sun a novel किसके द्वारा लिखी गई? तो Swallowing the Sun a novel ये जो बुक है लिखी गई है लक्ष्मी मुर्देश्वर पुरी के द्वारा। केंद्र में एक मंत्री है हरदीप सिंह पुरी, आपने नाम सुना होगा, काफी बार इनका नाम आता है। इनकी पत्नी है लक्ष्मी मुर्देश्वर पुरी। इसके अलावा ये यूनाइटेड नेशन की पूर्व सहायक महासचिव के रूप में भी काम कर चुकी है। हाल ही में इनकी एक बुक लॉन्च हुई है swallowing the sun a novel के नाम से, जिसमें इन्होंने जो फ्रीडम फाइटर महिलाएं रही हैं उनकी बात करते हुए महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा दिया है अपनी इस बुक में, या फिर महिला सशक्तिकरण की बात की है। तो बुक किसकी है आपको ये याद रखना चाहिए, हाल ही में लॉन्च की गई, यह लक्ष्मी मुर्देश्वर पुरी के द्वारा लिखित बुक है जिसका हाल ही में विमोचन किया गया। ओके, ओडिशा के ओडिशा के युवाओं को सशक्त बनाने के उद्देश्य से प्रोजेक्ट ओडिसर्व किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? ठीक है, ओडिसर्व आपको नाम से समझ में आ जाएगा कि ये ओडिशा में लॉन्च किया गया है, ठीक है ना, आपको वाइब्स मिल जाएगी। प्रोजेक्ट ओडिसर्व इसे लॉन्च किया है ओडिशा में Ministry of Skills Development and Entrepreneurship ने। आंसर ए हो जाएगा। फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर के क्षेत्र में राज्य के युवाओं को रोजगार प्रदान करना इस इनिशिएटिव का मुख्य उद्देश्य है, इस प्रोजेक्ट का मुख्य उद्देश्य। इस प्रोजेक्ट के तहत ओडिशा में दस जिलों में साठ कॉलेज के जो छात्र हैं उन्हें फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर में रोजगार प्रदान किया जाएगा। ये योजना ओडिशा में शुरू की है Ministry of Skill Development and Entrepreneurship ने। पूरी डिटेल जाने, ये है आपके पास इमेज। केंद्रीय शिक्षा और कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्री जिनका नाम है धर्मेंद्र प्रधान, इन्होंने ओडिशा के संबलपुर में कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के प्रोजेक्ट ओडिसर्व को हाल ही में रिलीज किया, हाल ही में इसे लॉन्च किया है, ठीक है ना। जैसे बजाज फिनसर्व आपने सुना होगा, इसीलिए इस प्रोजेक्ट को नाम दिया गया है ओडिसर्व। क्यों, ये आपको आगे पता चलेगा। ये जो प्रोजेक्ट है कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के अलावा बजाज फिनसर्व लिमिटेड के सहयोग से शुरू किया गया। ओके, जैसा कि उद्देश्य मैं आपको बता चुका हूं, ओडिशा में फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर के क्षेत्र में युवाओं को रोजगार प्रदान करना प्रोजेक्ट ओडिसर्व का मुख्य उद्देश्य है। ओडिशा में हाल ही में से लॉन्च किया गया। चर्चित शब्दावली जूस जैकिंग किससे संबंधित? आपको नोट कर लेना चाहिए। समय समय पर ये काफी सुर्खियों में आती रहती है। हमेशा आप देखना पंद्रह दिन में, महीने भर में आरबीआई इसके लिए आपको बार बार चेतावनी जारी करता है जूस जैकिंग के लिए। तो इसीलिए इस शब्दावली को जानना हमारे लिए जरूरी हो जाता है। इस शब्दावली की बात करें फ्रेंड्स तो ये एक साइबर अटैक है। पहले तो हम इसको समझें कि ये क्या है। तो ये साइबर अटैक है। होता क्या है कि जब हम जर्नी पर जाते हैं, यात्रा पर जाते हैं, तो आपको पता है मोबाइल में हमको चार्जिंग की जरूरत पड़ती है। अब ऐसे केस में अगर हम अपना चार्जर लेके नहीं गए तो क्या करेंगे, एयरपोर्ट पर, रेलवे स्टेशन पर या तो किसी से चार्जर मांग लेंगे, या फिर जो आ, आ, सरकारी चार्ज चार्जिंग पॉइंट होते हैं, सरकारी जो चार्जर होते हैं उनका यूज करते हैं। तो उससे क्या होता है, जो हमारे यू एस बी पोर्ट के माध्यम से हमारे मोबाइल में मेलवेयर के जाने की संभावना बढ़ जाती है। किसी ने भी इंस्टॉल किया, मेलवेयर गया और आपकी पूरी सूचना जो अपराधी है या फिर जो साइबर अपराधी है उसके पास चली गई, और उसके बाद वो आपको आ, बोल सकते हैं कि मजबूर कर सकता है किसी भी चीज़ को करने के लिए, या फिर आ, पैसा मांग सकता है, है ना। सीधे सीधे इसको बोल सकते हैं हम पैसा मांगना, या फिर साइबर अपराध की श्रेणी में इसे रखा जाता है। तो आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी। ये पर्टिकुलर एक वर्ड निकाला गया इसके लिए। ये U S B portal, U S B port जो कि हमारे मोबाइल में होता है, लैपटॉप में होता है, उसके माध्यम से मेलवेयर को हमारे मोबाइल या लैपटॉप में भेज सकते हैं, ठीक है ना। तो इसको नाम दिया गया है जूस जैकिंग। आरबीआई ने हाल ही में इसके लिए एक एडवाइजरी जारी की थी, चेतावनी जारी की थी कि भाई आप अपने जो मोबाइल हैं, जो लैपटॉप्स हैं, उनको ऐसे किसी भी अदर सोर्सेज से चार्जिंग की ना सोचें और अपने ही चार्जर को यूज़ करें, अपने ही पोर्ट को यूज़ करें। ओके, तो ये साइबर अटैक के लिए एक शब्दावली है जिसको नाम दिया गया है जूस जैकिंग। I hope समझ में आया होगा, थोड़ा सा पेचीदा है, ध्यान से समझेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ये देखिए ऐसे पोर्ट लगे होते हैं एयरपोर्ट पर, रेलवे स्टेशन पर, तो इस तरह से आपको यूज नहीं करना है, नहीं नहीं तो आपके मोबाइल पर साइबर अटैक हो सकता है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में तमिलनाडु में प्राचीन कालीन बच्चों की कब्रगाह की खोज की गई, यह कब्रगाह किस काल से संबंधित है? तो जो कब्रगाह हाल ही में देखिए तमिलनाडु में खोजी गई है फ्रेंड्स, वो नवपाषाण कालीन कब्रगाह है।
नवपाषाणकालीन एरा अगर हम देखने जाते हैं तो ऑलमोस्ट हमको छह हज़ार ईस्वी पूर्व से लेकर एक हज़ार ईस्वी पूर्व तक का जो समय है वो नवपाषाणकालीन टाइम पीरियड है। सिंधु घाटी सभ्यता का भी विकास इसी समय में हुआ था। तो इस समय के बच्चों के कब्रगाह, कब्रिस्तान खोजे गए हैं भारत के तमिलनाडु राज्य में। किस काल के हैं? नवपाषाण काल। ओके, देखिए स्टैटिक पोर्शन भी पढ़ते रहिएगा क्योंकि नवपाषाण, पूरा पाषाण ये आपको हिस्ट्री में पढ़ने को देखने को मिलता है और करंट अफेयर तो आपको मिल ही जाता है पढ़ने के लिए। हाँ, यहाँ पर मैं आपको एक छोटा सा अपडेट देता हूँ कि Crazy GkTrick की जो शंखनाद करंट अफेयर की ई बुक है फ्रेंड्स, वो आपके लिए मार्च अपडेटेड आ चुकी है। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वहां पर जाकर आप इजीली इसे ऑर्डर कर सकते हैं। इसके अलावा Yearly Current Affairs की टेस्ट सीरीज भी आपको रूट एप्लीकेशन पर मिल जाएगी। जिसने भी हमारी ई बुक परचेस की है फ्रेंड्स, उसके लिए वो Yearly Current Affairs की जो टेस्ट है वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, वो जाकर वहां पर Yearly Current Affairs का टेस्ट लगा सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको नंबर दे दिया है, वहां पर जाकर आप कॉल कर लीजिए। अगर कोई भी डाउट आता है तो आपकी वहां पर क्वेरी सॉल्व हो जाएगी। ओके, आइए शुरू करते हैं। तो कब्रगाह मिली है कहां पर? तमिलनाडु राज्य में। यह नवपाषाणकालीन कब्रगाह है, याद रखिएगा। ठीक है, तमिलनाडु के चेंगलपट्टू में इन कब्रगाहों को तमिलनाडु के मद्रास यूनिवर्सिटी के प्रोफेसरों ने खोजा है। क्लियर? ढाई सौ ईस्वी पूर्व से लेकर तीन हजार ईस्वी पूर्व तक की ये पुरानी है। नवपाषाणकालीन टाइम पीरियड आपको पता होना चाहिए। छह हजार ईस्वी पूर्व से लेकर एक हजार ईस्वी पूर्व तक का टाइम पीरियड नवपाषाणकालीन टाइम माना जाता है। और इसी समय में देखिए, इसी के बीच में ये कभी कब्रगाहें खोदी गई थी जिनमें बच्चों को दफनाया जाता था। तो कहाँ खोजी गई? तमिलनाडु राज्य। इसके बाद सबसे लास्ट करंट अफेयर, हाल ही में ब्रायन मुलरोनी का निधन हो गया। यह किस राज्य के पूर्व पी एम रहे? नाम क्या है? ब्रायन मुलरोनी। हाल ही में देखिए इनका निधन हो गया है फ्रेंड्स। ये कनाडा के पूर्व पी एम रह चुके हैं, पी एम रह चुके हैं और इनका निधन हुआ, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, तो एक बार हमको इनको जान लेना चाहिए। चौरासी वर्ष की आयु में इनका निधन हुआ। कनाडा के पूर्व प्रधानमंत्री है ब्रायन मुलरोनी। ठीक है, कनाडा में प्रोग्रेसिव कंजर्वेटिव पार्टी से संबंध रखते थे और उसी पार्टी से चुनकर ये कनाडा के पी एम बने थे नाइनटीन एटी फोर। हाल ही में ब्रायन मुलरोनी का निधन हो गया। ये कनाडा के नाइनटीन एटी फोर में आठवें प्रधानमंत्री के रूप में, एटीन्थ पी एम के रूप में चुने गए थे। अब चौरासी वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। ठीक है, ब्रायन मुलरोनी किस देश के पूर्व पी एम थे? तो ये कनाडा के पूर्व पी एम। ओके, तो यहां पर चार मार्च के सभी करंट अफेयर को हमने डिटेल में देखा। अब आ जाइए लास्ट डे के सेशन को एक बार रिवाइज कर लेते हैं, रिवीजन कर लेते हैं, ताकि कभी भी हमारा एग्जाम में क्वेश्चन छूटे ना और हमको इजीली याद हो जाए। देखिए क्या पढ़ा था हमने, First U E F A women's nations football league दो हज़ार तेईस चौबीस का खिताब किसने जीता? किसने जीता? स्पेन ने। इसने फाइनल में फ्रांस को हराया था। आयोजन भी स्पेन में ही हुआ था और विनर भी कौन रहा? स्पेन। ठीक है, तो first U E F A women's nations football league दो हज़ार तेईस चौबीस का खिताब जीता है स्पेन की फुटबॉल टीम। हर साल मार्च के महीने में किस राज्य में चापचरकुट त्योहार मनाया जाता है? इजीली बता दोगे। जूम की खेती का मैंने आपको एग्जांपल दिया था। एग्रीकल्चर फेस्टिवल है, मिजोरम राज्य में सेलिब्रेट किया जाता है मिजो जनजाति के द्वारा, चापचर कूट त्योहार। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप दो हज़ार सत्ताईस का आयोजन कहां किया जाएगा? चीन के बीजिंग में। ओके, दो हज़ार पच्चीस में कहां आयोजित किया जाएगा? जापान के टोक्यो में। एक मार्च से श्रीलंका में अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव के कौन से संस्करण का आयोजन किया गया? तो श्रीलंका में अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव के पांचवें संस्करण का आयोजन किया गया। Answer D. D R D O ने स्वदेशी रूप से विकसित वशोरात पोर्टेबल हवाई रक्षा प्रणाली का परीक्षण कहां से किया? तो चांदीपुर ओडिशा से किया। नेशनल सिक्योरिटी गार्ड का अतिरिक्त महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया? तो एन एस जी का अतिरिक्त महानिदेशक दलजीत सिंह चौधरी को नियुक्त किया गया। हाल ही में कैबिनेट द्वारा इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस की स्थापना को मंजूरी दी गई। इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस में कितनी बिग कैट्स शामिल है? तो कितनी शामिल की गई थी? सात। ओके, किस राज्य में खोजी गई हेड शील्ड समुद्री स्लग की नई प्रजाति का नाम राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के नाम पर रखा गया? तो ये नई प्रजाति है समुद्री स्लग की, जिसका नाम द्रौपदी मुर्मू जो कि भारत की प्रेसिडेंट है, इनके नाम पर रखा गया। ये खोजी गई है ओडिशा के समुद्र तट पर। ठीक है, फ्रांस के किस उपन्यास के बंगाली अनुवाद ने रोमेन रोलेड पुस्तक पुरस्कार दो हज़ार चौबीस अपने नाम किया? तो ये उपन्यास है स्टॉलिन काउच। लास्ट क्या था? कैबिनेट द्वारा पी एम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के लिए कितने करोड़ रुपए को मंजूरी प्रदान की गई? तो पी एम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के लिए पिचहत्तर हजार पिचहत्तर हजार इक्कीस करोड़ रुपए को सेंट्रल गवर्नमेंट ने हाल ही में मंजूरी प्रदान की। ओके, तो चार मार्च के सभी current affairs को यहां पर हमने डिटेल डिटेल में डिस्कस कर लिया, एक एक फैक्ट को समझ लिया और इसके अलावा लास्ट डे के रिवीजन को भी यहां पर हमने एक बार रिवाइज कर लिया। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके अलावा कोई भी क्वेरी होती है तो आप कमेंट कर सकते हैं, नीचे हेल्पलाइन नंबर दिया है, आप उस पर कॉल कर सकते हैं। कोर्सेज से रिलेटेड या फिर ई बुक से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो वहां पर आपकी सॉल्व कर दी जाएगी। ओके, इजाजत दीजिए, कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के करंट अफेयर में। जय हिंद, जय भारत।